नमस्कार दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने निर्णय लिया है कि 1 January 2021 से जो cheque payments होते हैं उसके अंदर positive pay का सिस्टम लाया जाएगा। जैसा कि आप यहां पर न्यूज में देख सकते हो, इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, positive pay system for cheque payments to come into effect from January 1 2021। RBI ने ऐसा निर्णय लिया है। तो हम जानेंगे कि एग्जैक्टली ये जो positive pay system है ये है क्या, ये वर्क कैसे करता है, किसके लिए ये लागू होगा, क्या सभी चेक्स के लिए लागू होगा। फिर यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि आखिरकार इसका ये मकसद क्या है करने का। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आरबीआई ने निर्णय लिया है कि positive pay system जो है वो cheque payments के लिए लागू कर दिया जाएगा 1 January 2021 से। क्या ये सभी के लिए लागू होगा? जी नहीं। लेट मी टेल यू, ये ध्यान रखना आप कि जितने भी चेक होते हैं, चेक पेमेंट, चेक के थ्रू आप पेमेंट करते हो, जिसकी वैल्यू पचास हजार से ऊपर है, मोर देन फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, उसी के लिए ये लागू होगा, सबके लिए लागू नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो पचास हजार से ऊपर के जितने के वैल्यू के transactions हैं उन चेक्स के लिए लागू होगा। किस लिए किया जा रहा है, यहां पर बताया गया है कि सेफ्टी को ध्यान रखते हुए जो चेक का पूरा पेमेंट सिस्टम होता है उसको और सिक्योर बनाने के लिए, और पिछले कुछ समय से फ्रॉड देखने को मिला था, मतलब गलत तरीके से चेक के माध्यम से यहां पर जो पैसा है वो विड्रॉ कर लिया गया था, इसीलिए इसको देखते हुए ये वाला सिस्टम लाने का निर्णय लिया गया है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये positive pay system है क्या आखिरकार। तो देखिए, ये एक तरह का प्रोसेस है, ये एक तरह का प्रोसेस है जहां पर रिकंफर्म किया जाता है, मतलब कि जो भी डिटेल्स होती हैं उसको ध्यान में रखते हुए रिकंफर्म किया जाता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जिसने चेक जारी किया है क्या वो उससे ज्यादा अमाउंट का तो चेक से विड्रॉ नहीं हो रहा है, या फिर किसी ने ये अमाउंट जारी ही नहीं किया, ये चेक जारी नहीं किया, उसके बावजूद भी उसके अकाउंट से पैसे निकाले जा रहे हैं। तो ये रिकंफर्म करने का एक तरह का प्रोसेस है। अब इसमें होगा क्या बेसिकली कि कुछ मिनिमम डिटेल्स जो चेक के होते हैं, जैसे कि चेक का डेट क्या है, नेम क्या लिखा हुआ है बेनिफिशियरी का, जो अमाउंट है वो क्या है, इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट जो डिटेल्स हैं, मिनिमम डिटेल्स हैं, वो यहां पर क्या करना होगा कि जो भी इशू कर रहा है चेक उसको हम क्या कहते हैं, ड्रॉअर कहते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो जो चेक इशू करता है इसको कहते हैं ड्रॉअर। तो ड्रॉअर क्या करेगा कि ये जो मिनिमम डिटेल्स है वो अपने बैंक के साथ शेयर कर देगा। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि ये पर्सन ए है, उसका बैंक जो खाता है उसका अकाउंट वो है आपका एसबीआई के अंदर। तो यहां पर अगर सपोज उसने एक लाख का चेक इशू किया तो एक लाख का जो चेक है उसका जो डिटेल है, मिनिमम डिटेल है, चेक नंबर या फिर जो भी, वो क्या करेगा अपने बैंक के साथ शेयर कर देगा।
अब ये शेयर कैसे करेगा? कई माध्यम हो सकते हैं, जैसे कि एसएमएस हो गया, मोबाइल एप्लीकेशन हो गया, इंटरनेट बैंकिंग, एटीएम के माध्यम से, कई सारे माध्यम से अपने बैंक को बता देगा कि मैंने ये वाला चेक इस पर्सन को इशू किया है, ये चेक की डिटेल्स है। तो यहां पर शेयर हो गया। अब क्या होगा कि ये जो पेई है वो अपने बैंक में प्रेजेंट करेगा। सपोज मैं कहता हूं कि जो पर्सन बी है उसका बैंक का जो वो खाता है वो आपका आईसीआईसीआई बैंक के अंदर, ठीक है। तो आईसीआईसीआई बैंक में उसने अपना चेक जमा किया। अब ये जो आईसीआईसीआई बैंक है वो एसबीआई से एसबीआई के पास जाएगी कि हमें ये चेक मिला है, ये अमाउंट आप इस पर्सन के खाते से निकालकर इधर दे दो। तो एसबीआई क्या करेगी, एसबीआई वापस से अपने वो चेक करेगी कि जो डिटेल शेयर किया था इस पर्सन ने हमारे साथ, क्या वो डिटेल मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है जो आईसीआईसीआई ने यहां पर प्रेजेंट किया है। आया समझ में? तो इस तरह से यहां पर क्रॉस चेक किया जाएगा ताकि अगर कोई भी डिस्क्रिपेंसी है, सपोज यहां पर पांच दस लाख का चेक है जो पर्सन ए ने जारी ही नहीं किया, लेकिन पर्सन बी ने यहां पर गलत तरीके से वो चेक को बनाया, फिर जैसे भी लिया उसको और यहां पर प्रेजेंट कर दिया। फिर एसबीआई उस पर्सन से पूछेगी कि क्या आपने कोई दस लाख का चेक इशू किया है, क्योंकि हमारे पास ये चेक आया है। तो यहां पर पर्सन मना कर देगा। तो ये कंफर्मेशन का एक तरह से तरीका है कि गलत तरीके से पैसा नहीं लिया जाए। इसी को बोला जा रहा है positive pay system. I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा। अब आप जैसा कि डायग्राम में देख सकते हो, ये पहले तरीके से होता था यहां पर जो आपका चेक का ट्रांजैक्शन होता था। जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर पर्सन बी ने अपने बैंक में जमा किया आईसीआईसीआई बैंक के अंदर। ये पहले क्या होता था, फिजिकली क्लियरिंग हाउस में जाता था, फिर वहां से क्लियर होता था। अब ये सारे सिस्टम चले गए हैं। अब सिस्टम आ गया है चेक ट्रंकेशन सिस्टम का, cts जिसको बोला जाता है। cts क्या है बेसिकली, आपने देखा होगा एक स्टैंडर्ड फॉर्म में ये चेक्स आने लगे हैं। पहले स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं होता था, कई सारी प्रॉब्लम्स होती थी। तो जैसे कि आजकल तो यहां पर अगर कोई बार कोड है, इस तरह की चीजें आने लगी हैं, तो यहां पर स्कैन करके इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से क्या होता है कि ये बैंक अब यहां पर भेज देता है। पहले क्या फिजिकली होता था, ये चीज क्लियरिंग हाउस में जाता था, फिर वहां से ये होता था, और फिर कई समय भी लग जाता था, तीन दिन चार दिन, कई बार तो एक हफ्ते भी लग जाते थे। आजकल क्या है, एक दो दिन के अंदर ही cts के माध्यम से यहां पर यह पूरा सिस्टम चला करता है। I hope कि अब लगभग सब कुछ आपको इसमें समझ में आ गया होगा। अब यहां पर सवाल आता है कि कौन-कौन से चेक इसके अंदर आएंगे। तो जैसे कि मैंने बताया कि पचास हजार से ऊपर के जो चेक्स यहां पर इशू करेगा उसके लिए यहां पर यह लागू कर दिया जाएगा। अब जरूरी नहीं है आपको ये अगर अपनाना है तो आप कर सकते हो, आपके ऊपर कंपलसरी नहीं है। लेकिन हां, अगर सपोज बैंक है वो अगर चाहे तो पांच लाख के अबव के transactions के लिए इसको कंपलसरी कर सकती है। मतलब सपोज अगर आपने एक लाख का चेक इशू किया और आप नहीं चाहते हो कि आपको ये, ये इतना बड़ा जो एक तरह से आप कह सकते हो कि सिस्टम है कि आपको ये इसका डिटेल अपने बैंक के साथ शेयर करना, अगर आप नहीं चाहते हो तो मत करो। लेकिन अगर बैंक कहती है कि पांच लाख से ऊपर के transactions के ऊपर अगर हम इसको मैंडेटरी करते हैं तब तो आपको ये करना ही पड़ेगा, ये ऐसा नियम बताया जा रहा है। अब यहां पर एक और सवाल आता है कि ये जो फैसिलिटी है वो कौन प्रोवाइड करेगा, मतलब कि एक प्रॉपर फैसिलिटी होनी चाहिए ना कि ये जो सिस्टम है पूरा अच्छे से स्मूथ तरीके से चल सके। तो जिस तरह से एनपीसीआई हमारे देश में लगभग सभी कुछ का यहां पर लेकर आती है, जैसे कि यूपीआई हो गया, रुपे कार्ड हो गया, ये सब कुछ national payment corporation of India के द्वारा लाया गया है।
उसी प्रकार से ये वाली जो फैसिलिटी है positive pay की cts के माध्यम से कंफर्मेशन का, वो आपका एनपीसीआई के द्वारा लाया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर डिस्प्यूट रेड्रेसल मैकेनिज्म भी होगा। सपोज कुछ प्रॉब्लम होता है यहाँ पर तो डिस्प्यूट के लिए भी यहाँ पर मैकेनिज्म इंप्लीमेंट किया जाएगा और ये भी आपका एनपीसीआई देखेगी इन सारी चीजों को, और ये उन्हीं के ऊपर लागू होगा जहां पर ये वो जो नए वाला सिस्टम है ना positive pay system, उसके तहत इसको लाया जा रहा है। अब जाने से पहले यहां पर कुछ, कुछ इंपॉर्टेंट आंकड़ों को भी हम देख लेते हैं, मतलब कि कितने चेक, कितने पेमेंट हमारे देश के अंदर चेक के थ्रू होते हैं। तो अगर आप देखोगे जितना भी पेमेंट किया जाता है हमारे देश के अंदर, रिटेल पेमेंट की अगर हम बात करें तो वॉल्यूम टर्म्स में सिर्फ 2% है। मतलब कि ज्यादातर आप देखोगे आजकल तो डिजिटल के माध्यम से यहां पर पेमेंट किया जाता है। तो अगर हम चेक के माध्यम से देखें रिटेल पेमेंट जितना भी हमारे देश में किया जाता है तो वॉल्यूम के टर्म्स में, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस के टर्म्स में 2% हिस्सा चेक का है। लेकिन अगर हम वैल्यू के टर्म्स में देखें जितना भी ट्रांजैक्शन होता है तो 15% हिस्सा जो है वो चेक के माध्यम से किया जाता है, जो कि एक बड़ा हिस्सा है। इसके अलावा यह भी बताया जा रहा है कि ये क्योंकि 50,000 के ऊपर के चेक के ऊपर लागू होगा तो यहां पर कितने ट्रांजैक्शंस इसके अंदर आएंगे नए वाले सिस्टम के अंदर। तो ऐसा देखिए बताया गया है कि वॉल्यूम टर्म्स में देखें, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस के टर्म्स में देखें तो जितना भी चेक इशू किया जाता है उसका 20% चेक जो है वो 50,000 के ऊपर के वैल्यू के होते हैं, ठीक है। लेकिन वॉल्यूम वैल्यू टर्म्स में अगर आप देखोगे तो इसकी वैल्यू काफी होगी, 80% जितना भी पैसा विड्रॉ या फिर निकाला जाता है चेक के माध्यम से दिया जाता है तो उसमें से 80% आपका वैल्यू जो है वो आपका positive pay के अंदर आ जाएगा। और अगर एवरेज वैल्यू की बात करें कि चेक के माध्यम से जो पेमेंट होता है उसमें एवरेज वैल्यू कितनी होती है, तो 82,000 की वैल्यू होती है, जैसा कि आप देख सकते हो। और लास्ट में यहां पर आप देख सकते हो कि नया सिस्टम लाने का मेन, मेन मकसद क्या है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि rbi चाहती है कि यहां पर जो कस्टमर है उसकी जो सेफ्टी है चेक पेमेंट को लेकर वो और ज्यादा बढ़ाया जाए, जो फ्रॉड अकर होता है उसको कम किया जाए, जो टेम्परिंग की जा सकती है चेक लीव्स के साथ वो सारी चीजें ना हो, और स्पेशली हाई वैल्यू जो चेक्स होते हैं उसको प्रोटेक्शन मिल सके, इसलिए ये पूरा सिस्टम लाया जा रहा है। तो I hope दोस्तों इसमें लगभग सभी कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले क्योंकि मैंने यहां पर बात किया था चेक ट्रंकेशन सिस्टम के बारे में, cts के बारे में, क्या आप मुझे बता सकते हो इसके बारे में? दो स्टेटमेंट मैंने लिखा है, इसका राइट आंसर आपको हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर और जो इसका, अ, अ, एक्सप्लेनेशन है दोनों ही आप यहाँ पर टेलीग्राम से देख सकते हो। अगर आप, अ, कई सारे एमसीक्यूज में यहाँ पर मैं डालता रहता हूँ, आप प्ले कर सकते हैं स्टोरीज में। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.